Hello and welcome to my YouTube channel My Classroom आज हम Class 7 के Social and Political Life का Chapter 7 हमारे आसपास के बाजार करेंगे वीडियो को लाज तक जरूर देखना ताकि आपको पूरा चाप्टर अच्छे से समझ में आए और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सस्क्राइब करना वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना हम अपने आसपास कई तरह के बाजार देखते हैं जहां से हम बहुत सी चीज़े खरीते हैं जैसे सबजिया, साबुन, दंदमंचन, मसाले, ब्रेड, बिस्कूट, चावल, डाले, कपड़े, किताबे, कॉपिया, आदी हम जो भी खरीते हैं इन सब की जो सूची होती है वो बहुत लंबी चोड़ी होती है जिस तरह हमारे समानों की इतनी लंबी लिस्ट होती है उसी तरह जो हमारे बजार होते हैं वो भी कई तरह की होते हैं जहां से हम अपनी रोजमर्मा की चीज़े अपने जरूरतों का समान खरीते हैं जैसे कुछ जो बजार होते हैं वो हमारे घर के आसपास के होते हैं, हमारे पास की दुकाने होती हैं, कुछ बजार हमारे सापता ही बजार होते हैं, जो सपता हमें कुछ दिन ही लगते हैं, इसके अलावा बड़े बड़े शॉपिंग कॉंपलेक्स और शॉपिंग मॉल होते ह जहां से हम अपनी डेली यूजिस की जो चीजे होती है वो खरीद के लाते हैं तो इस तरह हमारी जिंदगी में जिस तरह चीजों के लिस्ट लंबी है उसी तरह हमारे आसपस जो बजार है उनकी भी लिस्ट लंबी है कई तरह के बजार हम अपने घर के आसपास देखते हैं तो इनी सारे बजारों को आज हम इस चैप्टर में डिसकस करते हैं हमारा सबसे पहला जो टॉपिक है वो सापताहिक बजार का है सापताहिक बजार जो सपता के किसी एक निश्चित दिन में लगता है इस साप्ताहिक बाजार में बेचने वाली पक्की दुकानी नहीं होती तो जो साप्ताहिक बाजार इसको नाम ही साप्ताहिक बाजार इसले दिया गया है क्योंकि ये साप्ताह के किसी एक दिन लगता है जैसे हर जगह अलग अलग दिन सापताहिक बजार लगते हैं जैसे किसी के आपे बुद्ध बजार लगता है कहीं ब्रिस्पध बजार, सुक्र बजार, सनी बजार और उस बजार में हमारी जरूरत की हर एक वस्तो उपलब्ध होती है हम एक ही जगा से काफी सारी चीज़े खरीद सकते हैं ऐसी सुधाएं हमें सापताहिक बजार में देखने को मिलती है और इनके फायदे ये होते हैं कि सापताहिक बजार में जो बेचने वाली पक्की दुकानी होती हैं वो नहीं होती है तो इसकी वज़े से जो पक्की दुकानों पे खर्चा लगता है वो हमको नहीं देना पड़ता है जैसे वैपारी दिन में दुकान लगाते हैं और साम होने पर उन्हें समेट लेते हैं अगले दिन वे अपनी दुकान किसी और जगा पर लगाते हैं तो कोई इन में से अपनी रोजमर्मा की जरूरतों की चीजे खरीदने आते हैं सापताहिक बजारों में बहुत चीजे सस्ते दामों पर मिल जाती है तो सापताहिक बजारों में हम हर तरह की चीजे खरीद सकते हैं कपड़े से लेके घर का सामान, खाने पीने की चीजे, सबजी, फ्रूट्स, हर चीज हम वहाँ पे खरीद सकते हैं और बहुत सी चीजे ऐसी होती हैं जो हमें बहुत ज़ादा सस्ते दाम पर मिल जाती हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो पक्की दुकाने होती हैं उन्हें अपनी दुकानों के लिए कई तरह के खर्च जोडने होते हैं उन्हें दुकानों का किराया, बिजली का बिल, सरकारी, सुल्क आदी देना पड़ता है अगर हम पकी दुकानों को देखे तो उनके उपर काफी तरह के खर्च होते हैं जैसे उन्हें दुकानों का किराया देना पड़ता है अगर उन्हें दुकान किराया पे ली है तो उनको उसका कॉस देना पड़ता है, बिजली का बिल देना पड़ता है, फिर टेक्स देने पड़ते हैं, ठीक है, तो ये सारा जो खर्चा होते हैं, वो कहीं न कहीं वो अपने समान में जोड़ते हैं, लेकिन सापताहिक बजारों में ऐसा नहीं होता है, उन्हें इतना प्रहदा खर्च नहीं देना पड़ता है इन दुकानों पर काम करने वाले करम्चारियों की तनख़ा भी इनी क में जोड़ी जाती तो ये ज़ो वह काम पर रखते हैं जिन तरचे में जोड़ी जाती है। तो यह जो वो काम पर रखते हैं जिन लोगों को उनका तनखा भी वो उसी में जोड़ते हैं। इसलिए दुकानों पर मिलने वाली चीज़े सापताहिक बजार से थोड़ी महेंगी होती है। वहाँ पे जो भी चीज़े बेची जाती हैं उसका सारा समान वो लोग अपने घर पे ही रखते हैं और उसके बाद वहाँ से लेके जाते हैं और उसको बेचते हैं और उनको अलग से कोई वरकर भी नहीं रखना पड़ता हैं उनके जो घर के लोग होते हैं वही उनकी help कर दिय जिसमें उनमें आपस में प्रतियोगिता भी होती है जैसे अगर हमें कोई चीज एक के पास नहीं पसंदारी या महंगी है तो हम किसी दूसरे से जाके ले सकते हैं यदि एक दुकानदार किसी वस्तू के लिए अधिक कीमत मांगता है तो लोगों के पास यह विकल्प होता है क कि वे अगली दुकान पर वही समान देख लें जहां संभव है वही वस्तू कम कीमत पर मिल जाए तो बहुत सारी दुकाने होती है कोई एक चीज लेना है हमें जैसे बरतनी लेने है तो अगर किसी कोई दुकानदार है सापताहिक बजार का वो हमें सही रेट पे नहीं दे र अरखे सापताहिक बजार देखने को मिलते हैं ऐसी स्थितियों में खरीदारों के पास यह अफसर भी होता है कि वह मोल तोल कम करवा सके मतलब मोल तोल करके बार्गिनिंग करके हम चीज़ों के दाम कम करवा सके कभी-कभी जो दुकानदार होते हैं वह बहुत जादा पैसे बोल देते हैं तब हमारे पास option होता है कि हम उसके rate को कम करवा के समान को ले सके हैं ठीक है सापताहिक बजारों का एक फायदा यह भी होता है कि जरूरत का सभी समान एक ही स्थान पर मिल जाता है सबजियां कपडों किराना समान से लेकर बरतन तक सभी चीज़े यहां उपल दोते हैं तो सापताहिक बजार का एक जो सबसे बड़ा फायदा दिखता है वो ये है कि वहाँ पर हमें हर तरह की चीज़े मिल जाती है एक ही जगा पर हमें अलग अलग जगा पर जाने की जरूरत नहीं एक ही बार जाओ और चीज़े हम खरीब के ला सकते हैं ठीक है तो काम इसले पड़ा क्योंकि ये सपता में एक बार लगती है फिर आता है हमारे महले की दुकाने महले की जबार कर्वाती हैं हम पास की डेली से दूद करी किराना वेपारी से मसाले और अनिक हाद प्रदार तथा स्टेशनरी के वेपारी से कागच कलम या फिर दवाईयों की दुकानों से दवाईय भी खरीच सकते हैं तो हमारे आसपस कई तरह की दुकाने होती हैं जहां से हम अपनी चीजे खरीच सकते हैं जैसे मेडिकल स्टोर होता है इसके लावाई स्टेशनरी की शॉप होती है फिर मतलब दूद के लिए डेली होती है और चोटे मोटे किराना स्टोर्स भी होते हैं जहां से हम अपने गाडियां मैकैनिक आधी दिखाई देते हैं तो ये जो दुकाने होती है वो पक्की होती हैं स्थाई होती है हम कभी भी अपनी ज़रूरत का समान जाके वहां से ले सकते हैं इसके अलावा आज सपास जो हमारे कुछ ऐसे दुकानदार भी होते है जो फल वगएरा बेचते ह हैं सबजी वगरा बेचते हैं अपनी ठेली वगरा लगाके कुछ गाड़ियों के मेकैनिक भी होते हैं जिनका यही काम होता है और बहुत से ऐसे हैलमिट वगरा बेचने वाले भी लोग होते हैं कई तरह की छोटे-छोटे मतलब दुकान लगाके हमारी घर के आसपास लोग होते हैं पड़ोस की दुकान सही अर्थों में बहुत उप्योगी होती है हमारे घरों के करीब तो वह होती ही है और हम सब्ता हमें किसी भी दिन और किसी भी समय इन दुकानों पर जा सकते हैं तो ये हमारे लिए बड़ी फायदमन वाली दुकान होती है क्योंकि हम किसी भी टाइम पे जा सकते हैं और वहां से हम अपने जरूरत का समान लेके आ सकते हैं और सबसे अच्छी बात ये होती है कि ये हमारे घरों के बहुत जादा पास होती है तो हमें जादा दूर चल के नह तो क्या होता है कि जो काफी टाइम से जब हम दुकानदार से समान ले रहे होते हैं वो इस्थाई दुकान हैं बार बार हम उसी जगा से समान ले रहे हैं तो दुकानदार और जो ग्राहक होता है दोनों एक दूसरे से परिचित हो जाते हैं वो जानते हैं कि यह यहां रहते है या मतलब हमारे पास समान लेने आएंगे तो वो उधार देने के लिए जो दुकानदार होते हैं वो उधार देने के लिए भी तयार होते हैं और समान का जो भुकतान होता है वो हम बाद में भी कर सकते हैं ठीक है कई जगों पर भाही खाते चलते हैं कि रिकॉर्ड रख लिया साधन आ गया है, वो हमारा सौपिंग कॉमपलेक्स और मॉल आ गया है। शेहरों में प्रत्तक की बजार भी होते हैं, जहां एक साथ कई तरह की दुकाने होती हैं, इन्हें लोग सौपिंग कॉमपलेक्स के नाम में जानते हैं। तो आजकल शेहरों में ये बहुत जादा प्रचलन में आ गया है कि कुछ ऐसी दुकाने होती हैं जहां पर हमें हर तरह की मतलब समान मिल जाते हैं और ये फ्लोर्स में डिवाइड़ भी होती हैं तो इस तरह की जो दुकाने होती हैं उन्हें हम सौपिंग कॉम्प्लेक्स कहते हैं इनकी अलग-अलग मंजिलों पर अलग-अलग तरह की वस्तुमें मिलती हैं इन्हें मॉल कहा जाता है इन शेहरी दुकानों में आपको बड़ी-बड़ी कंपनियों का ब्रैंडेट समान भी मिलता है और कुछ बिना ब्रैंड का समान भी मिलता है तो इनकी मतलब फ्लोर इस फ्लोर होता है और अलग-अलग फ्लोर पर अलग-अलग तरह की चीज़े मिल जाती हैं, कई तरह की दुकाने होती हैं, ठीक है, तो इसे हम पूरा मॉल कहते हैं एक, और इन शहरी दुकानों में हमें बड़ी-बड़ी जो कंपनियां होती हैं, उनका ब्रैंडेट समान तक ह हम यहां से खरीद सकते हैं, और कुछ बिना ब्रैंड वाला समान भी हम यहां से खरीद सकते हैं, ठीक है, तो हर तरह की वस्तों यहां पर उपलब्द होती हैं, ब्रैंडेट भी और नॉन ब्रैंडेट भी, कंपनियां अपने ब्रैंडेट उतपादों को बड़े शहर के बा बजारों की स्रिंखला अगर हम बजारों की स्रिंखला की बात करें तो समानों का उत्पादन का कार खानों खेतों और घरों में होता है लेकिन हम कार खानों और खेतों से सीधा समान नहीं खरीदते चीजों का उत्पादन करने वाले भी हमें एक कम मात्रा में जैसे एक किलो या एक प्लास्टिक कब आदी बेचने में रूची नहीं लेंगे तो जो भी हम समान खरीदते हैं चाहे हम सापताहिक बजार से खरीदे या मतलब सौपिंग कॉंपलेक्स से खरीदे या फिर हम अपने पास की जो दुकान होती है वहां से खरीदे कहीं से भी खरीदे तो यह सा से आई होंगी या फिर कुछ समान ऐसे होते हैं जो घरों में भी बनते हैं ठीक है लेकिन हम जो मतलब हम लोग होते हैं ग्रहाक लोग होते हैं वह सीधा जाके हम ना तो कार खानों से समान ले सकते हैं और ना ही खेतों से ले सकते हैं मतलब ले तो लेंगे लेकिन जो कार खा में बिल्कुल इंट्रस्टेट नहीं होंगे क्योंकि कार खाने के जो मतलब वैपारी होते हैं वो जादा से जादा चीजे बेचने की कोशिश करते हैं ठीक है तो वह लोग जो वस्तू के उत्पादन और वस्तू के उभ्भूगता के बीच में होते हैं वैपारी कहा जाता है तो यानि जिसने वस्तू का उत्पादन किया है और जिसने वस्तू को उभ्भोकता तक पहुचाया है ऐसे लोगों को हम वैपारी कहते हैं ठीक है तो जो लोग वस्तू का उत्पादन करते हैं और वस्तू के उभ्भोकता के बीच में होते हैं उन्हें हम वैपारी कहते हैं ठी यहां खरीदने वालही हैं जैसे कि मतलब मालम लीजे क कोई एक वेपारी है तो उसने खेत में जाके किसी किसान से 100 kg के लगभग कोई प्याज की खरीद लिया, ठीक है? उसके बाद वह 100 kg लेकर अपने गुदाम में अया और वहां से कोई चोटा मूटा वेपारी होगा जैसे रेडी वगेरा लगाने वाला तो वो उससे 25 किलो या 30 किलो खरीद लेगा ठीक है तो जिसने मतलब जो किसान है उससे जाके खरीदा है वो भी वैपारी कहलाएगा और उसके बाद जो रेडी लगाने वाला होगा या कोई छोटे मोटे दुकान का मालिक होगा तो वो खर जादने वाले और बेचने वाले दोनों ही वेपारी होते हैं वेपारी ès्सरीं कि लंभी स्रिंखला का अंतिं वेपारी जो उभोगता को वस्तू बेचता है खुदर्या या फूर्टकर विपारी कहलाता है तो जैसे मान लीजे कि एक किसान है उससे समान खरीदा एक वैपारी ने फिर उस वैपारी ने अन्य वैपारी को अपना समान बेचा जो भी मतलब ग्रहक होंगे उनको अपना समान देगा तो इस वैपारी को हम खुदरा या फुटकर वैपारी कहते हैं तो ये भी वैपारी है और ये भी वैपारी है तो ऐसा ही चलता रहता है कि हम बड़े अमाउंट में खरीते हैं पिर उनको छोटे-छोटे amount में करके बाढ़ देते हैं, फिर वो लोग मतलब आगे बेचते हैं, यह वही दुकानदार होता है, जो आपको पडोस की सापताहिक बाजार सौपिंग कॉंपलेक्स में समान बेचते मिलता है, हर शहर में थोग बजार का एक छेदर होता है, यहां वस्तुएं पहले पहुचती हैं और यहीं से वे अन्य वैपारियों तक पहुचती हैं, तो जैसे सबजी वगरा कि हम बात करें, तो सबजियां मतलब मंडी वगरा में पहुचती हैं, फिर वहां से जो थोग वैपारी वगरा होते हैं, वो खरीद-खरीद के लेके जाते हैं सड़क किनारे की दुकान का छोटा वैपारी बड़ी संख्या में प्लास्टी का समान शहर के थोग वैपारी से खरीदता है हो सकता है कि वह बड़ा वैपारी अपने से भी बड़े थोग वैपारी से स्वयम समान खरीदता हो तो जैसे अगर सड़क किनारे जो दुकान लगाने वाला छोटा वैपारी है वो बड़ी संख्या में प्लास्टिका समान एक थोग वैपारी से खरीदेगा और ये भी हो सकता है कि उस थोग वैपारी ने अपने से किसी बड़े वैपारी से वो समान खरीदा हो ठीक है तो ये इससे सरिंकला कहते हैं मार्केट चेन कहते हैं तो ये चीज चलती रहती है शहर का बड़ा थोग वैपारी प्लास्टिक का या समान कार खाने से खरीदता है और उन्हें बड़े गुदामू में रखता है इस तरह से बजार की एक सरिंकला बनती है तो सबसे पहले कार खाने स खरीदा ठीक है फिर कार खाने से वैपारी ने समान खरीदा फिर उसने अपने से छोटे वैपारियों को दिया फिर उसने अपने से छोटे वैपारियों को दिया होगा उसके बाद जो मतलब निचले सर के वैपारी आए उन लोगों ने हम तक चीज पहुचाई क्योंकि ऊपर क जो वैपारी होते हैं वो थोड़ी वो चीजे बेचने में मतलब इंटरस्ट नहीं रखते हैं जैसा कर एक पैन का एक्जामपल ले तो कार खाने में जब वो पैन बनी होगी तो हम माल लेते हैं कि वो चार पांच रुपए की बनी होगी ठीक है उसके बाद जब वो अगले वै पैन वैपारी का कंपनी का सब कुछ उसमें जुड़ चुका होता है तो इस तरह से करके एक मार्केट चेन बनती है और हम तक कोई समान पहुंचता है हर जगा बजार अगर हम बजार देखे तो आजकल तो हर जगा ही बजार हो गए है सिर्फ ऐसा नहीं है कि हम मतलब हमारे आसपास की दुकाने ही है चाहे सापताही बजार है या फिर मॉल है यही बजारे हैं नहीं आजकल तो हर जगह ही बजार हो गया हम घर बैठे भी शॉपिंग कर सकते हैं ये भी एक बजार का ही रूप है अब तो तरह तरह के समान के लिए फोन में इंटरनेट पर भी ओडर दिये जाते हैं और समान आपके घर तक पहुंच जाता है तो ये भी एक हमारा बहुत ब करके और दे देते हैं और समान हमारी घर तक पहुंच जाता है और इसके लावा हम मतलब घर बैठे ही इसकी पेमिंट भी कर देते हैं पेटियम से या फिर फोन पे ऐसे कितने सारे आप्शन आगे हमारी क्रेडिट कार्ट से डेबिट कार्ट से घर बैठे हम इसका पेमिंट कर देते हैं हमारे घर समाना जाता है तो ये भी बाजार का ही एक विकल्प है बेचना खरीदना कई तरीकों से चलता रहता है यह जरूरी नहीं कि वह केवल बाजार की दुकानों से ही होता है तो बेचना और खरीदना आजकल मतलब कई तरीकों से चल रहा है जरूरी नहीं कि ह हम केवल बजार में जाएं तब ही चीज़े खरीच सकते हैं जैसे डॉक्टर्स वगएरा के यहां पर भी आजकल तो क्लीनिक्स में जो एमर वगएरा होते हैं वो अपनी दवाईयां मतलब देने आते हैं बेचने आते हैं इसके लावा अगर मतलब बहुत सी लेडीज होती हैं या बहुत से लोग होते हैं जो अपना घर से ही वैपार स्टार्ट करते हैं तो यह सारी भी चीज़े हम किसी के घर जाके कोई समान खरीद रहें तो यह भी बजार का ही रूप है चिके तो ऐसा नहीं कि बजार मिल्कुल सिमिट के रह गया नई बजारों ने अपना काफी तो ऐसी भी कई जगाहे हैं जहां बिकने और खरीदने वाली जो चीजे होती हैं हम सीधा इस्तमाल नहीं करते हैं बलकि उसके प्रतिरूप को इस्तमाल करते हैं जैसे एक किसान अपनी फसल के पैदावार बढ़ाने के लिए कुछ खाद और उवरक का इस्तमाल करता है यह उवरक सहर के कुछ खास दुकानों से खरीदता है जहां खाद के कारखानों से माल मंगाया जाता है तो जैसे किसान जो होता है वो हमें जो मतलब फसल या जो उसकी फसल होता है जिससे की वो हमें चीज़े देता है उसको बढ़ाने के लिए उस फसल को बढ़ाने के लिए वो जो खाद और उवरक का इस्तमाल करता है वो शहर की कुछ खास दुकानों से खरीद के ले जाता है जो उसे कार खानों से माल मंगाया जाता है, जहां खाद के कार खानों से माल मंगाया जाता है, उसी तरह अगर हम कार के कार खाने की बात करें, तो वहाँ पर इंजन, गेर्स, पेट्रोल, टंकिया, एक्सल, पहिये, आधी अलग-अलग कार खानों से खरीदे जाते हैं, तो हम क तो पहिये वगरा ये सारी कितनी सारी चीज़े होती है लेकिन हम इस बात से बिल्कुल बेखबर होते हैं परंतु हम इन सबसे हम बेखबर हम कार के शोरूम में अंतिम मुत्पात कार को ही देखते हैं मतलब देखते हैं सभी चीजों के बनाने और बेचने की ऐसी ही कानिया तो और इसमें बहुत ही important topic है ये कि बाजार और समानता क्या हमारे बाजारों में हमें समानता देखने को मिलती है या क्या बाजार की वज़े से हम और समानता को भी देख सकते हैं अपने समाज में तो हाँ बिलकुल ऐसा है क्योंकि जैसे कि अगर हम छोटे बाजारों की बात करें तो वहाँ वही लोग जाते हैं जिनकी salary कम होती है और अगर shopping complex की या mall की बात करें क्यूंकि वहाँ पे समान महंगा मिलता है, branded मिलता है तो वहाँ वह लोग जाते हैं जो मतलब जिनकी salary जादा हो, जिनके पास पैसा हो तो ये कहीं न कहीं असमानता को ही धर साता है इसको आंतर है एक छोटी पूंजी से विवसाई करने वाला दुकानदार तथा दूसरा अपनी दुकान के लिए बड़ी पूंजी खर्च कर सकता है तो अगर हम सापताहिक बजारों की बात करें तो वहां पर ऐसे दुकानदार होते हैं जो अपने वेपार में छोटी छोटी पूंजी लगा सकते हैं छोटा अमाउंट लगा सकते हैं लेकिन अगर हम सापिंग कॉंपलेक्स के बात करें या मॉल के बात करें तो वहां की जो दुकानदार होते हैं वह अपनी बड़ी पूंजी लगाते हैं ठीक है तो हम यहां पर दुकानदारों में डिफेंस देख सक इनकी आमदनी भी अलग-अलग होती है, सापताहिक बजार का छोटा दुकानदार सौपिंग कम्पलेक्स के वेपारी की तुलना में बहुत कमा पाता है, इसी तरह खरीदारों की भी अलग-अलग सिती है, ऐसे बहुत से लोग जो सबसे सस्ता मिलने वाला सामान भी खरीद पा करते हैं, तो कुछ सौपिंग कम्पलेक्स में रहते हैं, उसी तरह हमें खरीदारों में भी डिफरेंस देखने को मिलता है, कि कुछ लोग ऐसे हैं, जो सस्ता समान भी नहीं खरीद पाते, मतलब कम चे कम अमांट का भी समान नहीं खरीद पाते, वहीं कुछ लोग ऐसे हैं, जो मतलब महंगी चीज़े खरीदने में ही व्यस्त रहते हैं ठीक है वो ब्रैंडड चीज़े ही लेते हैं तो ये भी तो एक डिफ्रेंस को ही मतलब दिखाता है असमानता को दिखाता है ठांक यू सो मच